बड़े बुजुर्ग एक बात कह गए थे कि जबान से निकली हुई बात और कमान से निकला हुआ तीर एक समान होता है। और आज सोशल मीडिया के इस दौर में जो instagram और ट्विटर आप यूज करते हैं वो उस कमान की तरह है जिस पर अगर आपने एक बार कुछ डाल दिया तो दोस्त वो तीर हाथ से निकल गया। कुछ ऐसा ही हुआ है इस वक्त Pooja Vastrakar के साथ। आप सोच रहे होंगे कि कौन है ये Pooja Vastrakar, ये भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले कहानी बताता हूं। Pooja Vastrakar ने अपने instagram हैंडल पर एक स्टोरी लगाई। स्टोरी थी Vasooli Titans की। अभी Vasooli Titans कौन है, कहां से आ गए? दरअसल दो दिन पहले इंडियन नेशनल congress यानी कि विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी congress पार्टी ने आ, Vasooli Titans करके एक पोस्ट डाली, जिसके अंदर बेसिकली वो ये डिनोट कर रहे थे कि bjp जो पार्टी है वो वसूली करती है। आप देखोगे इसमें सामने फ्रंट पे Pm Narendra Modi हैं, उनके साइड में bjp के प्रेसिडेंट जेपी नड्डा हैं, then amit shah है, फिर निर्मला सीतारामन है, anuragthakur है, हरदीप सिंह पुरी है, राजनाथ सिंह है, smritiirani है, एस जयशंकर है। मतलब पूरा कैबिनेट लगभग लगभग इस पोस्ट में कवर कर दिया था इंटरनेशनल इंडियन नेशनल congress ने। अब इसी को आपने देखा ना, कोई पोस्ट आपको अच्छी लग देती है आप स्टोरी पे लगा देते हैं, ये स्टोरी लगाया उन्होंने, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ना आ, वैसे तो ऑलराउंडर है तो सोचा क्लीन बोल्ड करते हैं, ये नो बॉल पे छक्का लगाने के चक्कर में ऊपर लिख दिया इंपैक्ट प्लेयर ईडी, आगे हंसी का इमोजी बना दिया। जब आप एज अ व्यूअर देखोगे आपको हंसी एक्चुअल में आएगी। और इस पोस्ट की थोड़ी सी टाइमिंग भी खतरनाक है। टाइमिंग इसलिए खतरनाक है क्योंकि ये पोस्ट तब आई है जब एक दिन पहले अरविंद केजरीवाल ने, जी हाँ, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं जो कि कोर्ट में स्टेटमेंट दे रहे थे, उन्होंने कहा कि bjp गवर्नमेंट एक बड़ा रैकेट चला रही जिसके जिसके अंदर वो सेंट्रल एजेंसीज से बचने के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू पैसा इकट्ठा करती है, पैसा वसूलती है। अब उसके बाद ये Vasooli Titans आ जाता है। अब ये एक ऐसी चीज थी जो कि Pooja Vastrakar के लिए सही नहीं हुई, क्योंकि सोशल मीडिया इनके एक पोस्ट के बाद दो तबकों में बट गया। पहला तबका जो ये कह रहा था कि Pooja Vastrakar में जिगरा है, Pooja Vastrakar में हिम्मत है, जो काम विराट कोहली, एम एस धोनी, वीरेंद्र सहवाग, सचिन तेंदुलकर ये सब नहीं कर पाते, वो Pooja Vastrakar ने कर दिया, हिम्मत दिखाई। दूसरी तरफ एक तबका है जो ये कह रहा है कि भैया करियर की पड़ी नहीं है क्या, क्या आपको आ, इंडिया के लिए और Cricket नहीं खेलना क्या? यार ये तमाम चीजें दो अलग अलग सवाल हैं, आप अपने अपना ओपिनियन सबका हो सकता है। अब बताता हूं कि Pooja Vastrakar है कौन, फिर बता बात करेंगे इंपैक्ट की। Pooja Vastrakar एक Indian Cricketer हैं, डब्ल्यूपीएल खेलती हैं और मध्य प्रदेश के लिए डोमेस्टिक Cricket भी खेलती हैं।
एमआई के लिए खेलती हैं, करीब 1.9 करोड़ रुपए, यानी करोड़ों रुपए खर्च करके एमआई ने इन्हें खरीदा। उसके बाद ऑलराउंडर है, राइट आर्म की मीडियम पे, मीडियम पेसर है और साथ में राइट हैंड बैटर भी है। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट डेब्यू हुआ था 2018 में। कहानी बहुत दिलचस्प है इनकी, जब आप कहानी पे जाओगे, लड़कों के साथ खेलती थी, छह भाई बहन हैं, छोटी हैं उनमें से, और जब खेलना शुरू किया था तो एक दिन कोच की नजर पड़ी, उन्होंने कहा कि यार बड़े अच्छे हो तुम तो यार खेलने में, आओ हम तुम्हें ट्रेन करते हैं। ट्रेनिंग हुई, डेब्यू होने वाला था 2018 में साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, लेकिन उससे पहले इंजरी हो जाती है। उस इंजरी से पार पाती हैं, डेब्यू करती हैं। 2022 का जो ओडीआई वर्ल्ड कप है जो न्यूजीलैंड में होता है, वहां पे जाती हैं और कमाल करती हैं। कमाल से मेरा मतलब है कि डेढ़ सौ से ज्यादा रन बनाती हैं, दस से ज्यादा दस विकेट भी चटका देती हैं, एक प्रॉपर ऑलराउंडर के तरीके से आती हैं और उसी का नतीजा कि बाद में कॉमनवेल्थ सीरीज में जाती हैं, हर जगह कमाल कर रही थी। आठवें नंबर पर बैटिंग करते हुए पाकिस्तान के अगेंस्ट सड़सठ रन मारे थे जब इंडिया की सिट्टी पिट्टी गुल हो गई थी। तो स्नेह राणा और Pooja Vastrakar, इन्होंने मिलकर टीम इंडिया की इज्जत बचाई थी पाकिस्तान के सामने। एक प्रॉपर सब कुछ इनके पास है। आठवें विकेट पर सड़सठ रन विमेंस Cricket में किसी ने नहीं बनाए हैं, highest partnership, highest run scorer हैं ये। लेकिन वो तमाम चीजें, वो तमाम संघर्ष की कहानी सब दब जाती है जब आप कुछ ऐसा कंट्रोवर्सी लेके आ जाते हैं जो कि दोस्त खतरनाक होती है। अब खतरनाक इसलिए भी क्योंकि लोग थोड़े से कंफ्यूज भी हो गए हैं। दरअसल कुछ दिन पहले अभी इन्होंने रवीश कुमार जो कि एक जर्नलिस्ट हैं, उनकी पोस्ट पे कमेंट किया था, उस पर रबिश कुमार कर दिया था। रबिश यानी कि बकवास, तो इस तरीके से कर दिया जिस तरीके से ट्रोल किया जाता है, और वो ट्रोलिंग की कोशिश की। तो ऐसे में कुछ लोग तो सोशल मीडिया पर यह भी कह रहे हैं कि दीदी अपना स्टैंड तो क्लियर कर लो, हो किस साइड। मतलब एक तरफ आप रवीश कुमार रवीश कुमार को रबिश कुमार कह रहे हो, दूसरी तरफ आप आ, ये Vasooli Titans की पोस्ट लगा रहे हो। हालांकि Pooja Vastrakar अब सामने आई और उन्होंने कहा कि देखो मोबाइल मेरे पास नहीं था, ये जो किया गया उसमें मैं नहीं हूं, जिसको भी बुरा लगा हो तो मैं उसके लिए बहुत, मुझे भी बुरा लग रहा है, ये चीज नहीं होनी चाहिए थी, तमाम तमाम तमाम। खैर इससे पहले लोग तो ये भी कह रहे थे कि अब दीदी सामने आएंगी और कहेंगे कि अकाउंट हैक हो गया था। तो ये दो तबकों में सोशल मीडिया बच गया, बट गया है। आपको क्या लगता है, क्या जानबूझ के की गई चीज थी और क्या वाकई में इतना गलत है जितना <clears throat> इसे प्रेडिक्ट कर दिया लोगों ने, या फिर आप उस साइड है जो कहेंगे कि हाँ कोई बात नहीं, एक पर्सनल ओपिनियन रख देना चाहिए था और रखने में कोई हर्ज नहीं है। खैर अभी तो ये डिलीट हो गया, लेकिन वही सोशल मीडिया है, अगर आपने एक बार कोई चीज पोस्ट कर दी तो दोस्त कर दी, शायद जबान से निकली हुई बात भूली जाएगी, कमान से निकला हुआ तीर निकाल दिया जाएगा, लेकिन सोशल मीडिया पे अगर आपने पोस्ट कर दी तो उसका स्क्रीनशॉट हमेशा के लिए अमर हो जाएगा। Pooja Vastrakar की इस पोस्ट को लेकर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, जाते तो चैनल को सब्सक्राइब करते हो जाइएगा।